शुभ मुहूर्त का तो जिक्र कर दिया, लेकिन विधि क्या है, किन बातों का खास ध्यान रखा जाए अगर गोवर्धन पूजा कर रहे हैं तो वो भी बताइए हमारे दर्शकों को।
देखिए, मैं आपको बतलाता हूं कि सर्वप्रथम भगवान गोवर्धन का पूजन करने के लिए गऊ के गोबर से एक कृष्ण की आकृति भूमि पर बनाई जाती है और वहाँ उनको मोर मुकुट बनाया पहनाया जाता है।
जी
भगवान की नाभि में जो गोवर्धन आकृति है, उनकी नाभि के पास में एक दिया जलाया जाता है जो ज्योति का स्वरूप है। ये ज्योति शविंदु, ये दिल सितारा, ये कितना है सुंदर, ये कितना है प्यारा। वहाँ भगवान शालिग्राम स्थापित किए जाते हैं और भगवान शालिग्राम जो कि स्वयं भगवान श्री हरि नारायण ही हैं, भगवान श्री हरि विष्णु हैं। गंडकी नदी में आपको मैं बतलाऊं, मधुबन से लेकर के, मधुबन का अर्थात जहां ध्रुव जी ने तप किया, इस मधुबन से लेकर के अर्थात मथुरा से लेकर के और गंडकी नदी तक का क्षेत्र, यह 40 कोस का जो क्षेत्र है, यह अत्यंत पवित्र है। यहाँ गंडकी नदी में स्वयं भगवान शालिग्राम, देवी तुलसी के श्राप के कारण भगवान नारायण ही शालिग्राम बने, तो वह भगवान शालिग्राम की स्थापना की जाती है। भगवान शालिग्राम का पंचोपचार पूजन किया जाता है और उनका अभिषेक किया जाता है। भगवान शालिग्राम की तुलसी अर्चना की जाती है। भगवान शालिग्राम का निर्माल्य जो है, उनके स्नान अभिषेक का जो जल है, वही चरणामृत है और इसी चरणामृत को पीने से अकाल मृत्युहरणम सर्वव्याधि विनाशनम विष्णु चरणोदकम पीत्वा पुनर्जन्म न विद्यते। इस चरणामृत को जो पीते हैं, सेवन करते हैं, अपने शरीर पर उसको छिड़कते हैं या सिर के ऊपर छिड़कते हैं या उसका सेवन करते हैं तुलसी मिश्रित चरणामृत से, उसकी अकाल मृत्यु कभी नहीं होती, उसके शरीर में कोई रोग नहीं होता और उसके बाद वह जन्म और मृत्यु के बंधन से मुक्त हो जाता है, अर्थात उसका मोक्ष हो जाता है। तो इस प्रकार से भगवान गोवर्धन जी का पूजन पंचोपचार से किया जाता है और उसके बाद उनकी परिक्रमा की जाती है, 7 बार परिक्रमा की जाती है और 7 बार परिक्रमा करते हुए भगवान के दिव्य बहुत कीर्तन हैं जो किए जाते हैं कि मैं तो गोवर्धन को जाऊं मेरो वीर, ना माने मेरो मनुआ, मैं तो गोवर्धन को जाऊं मेरो वीर, ना माने मेरो मनुआ।
जी
7 कोस की करूं परिक्रमा, 7 कोस की करूं परिक्रमा, और मानसी गंगा नहाऊं मेरो वीर, ना माने मेरो मनोवा, मैं तो गोवर्धन को जाऊं मेरो वीर, ना माने मेरो मनोवा। 7 सेर की कढ़ी बनाऊं, 7 सेर की कढ़ी बनाऊं और ब्राह्मण भोज कराऊं मेरो वीर, ना माने मेरो मनुआ, मैं तो गोवर्धन को जाऊं मेरो वीर, ना माने मेरो मनुआ। इस प्रकार से कीर्तन करते हुए, राधा कुंड स्नान करते हुए भगवान गोवर्धन जी की 7 बार परिक्रमा की जाती है। ऐसा करने से सप्त जन्म कृतम पापम, 7 जन्म के किए गए पाप तुरंत नष्ट हो जाते हैं। ये भगवान गोवर्धन जी की पूजा विधि है और इस प्रकार से संपूर्ण विधि का अनुसरण करने से गोवर्धन जी का आशीर्वाद साधकों को प्राप्त होता है।
तो पंडित।